नमस्कार दोस्तों मैं विनीता सिन्हा एक बार फिर अपने चैनल के माध्यम से आप सभी का हादिक अभिननन करती हूँ दोस्तों आज हम बात करेंगे मुलांक तीन की अंक तीन के अधिपतिग्र हैं ब्रहस्पति यानि जुपिटर अतर जिस भी बैक्ति का जन किसी भी मेहने की तीन, बार, इकीस या तीस तारिक को हुआ है उनका मुलांक तीन होगा और उनमें ब्रहस्पति के गुन बिध्यमान होंगे दोस्तों सौर मंडल में ब्रहस्पति एक बहुत ही बिसाल और खुद से रोशन ग्रह है और सुरिशे प्राप्ट एनर्जी से भी अधिक त्रशारित करता है दोस्तों ब्रहस्पति को देव गुरु भी कहा जाता है क्योंकि ये सभी देवताओं के गुरु है ब्रहस्पति जो हैं वो धर्म, न्याय और इनर एवादनस के गुरु है गुरु ब्रहस्पति जो हैं वो स्ट्रेंथ, डिटर्मिनेशन, पावर, हार्ड लेबर, एनर्जी, नॉलेज और स्पीच के ग्रह है इसलिए अंक तीन के रूप में जन्म लेने वाले बैक्ति एक्टिव, एम्बीसियस, डिसिप्लीन, वेल बिहेबियर होते हैं तीन नंबर वाले बैक्ति को सादा जीवन उच्चे विचार पसंद है गुरु यानि ज्ञान बाटने वाला, ज्ञान का पचार पशार करने वाला तो अंक तीन वाले बैक्ति सदा ही ज्ञानी होते हैं ये लोग कंट्रोलिंग पावर और पावर की चाह रखते हैं तीन नंबर वाले लोग मोरल वैल्यू वाले भी होते हैं गुरु ग्रह के प्रभाव के कारण इनकी विचार धारा धार्मिक रहती है एवं पढ़ाई लिखाई करना और लोगों को पढ़ाना यानि बौध्य कस्तर के काम और धर्म कर्म के एरिया में इनकी अच्छी उपलब्धी और ख्याती मिलती है साथ ही तीन नंबर वाले ट्रेस्टेड और रिस्पंसिबल पोस्ट पर इनकी पूरी धाक जमती है क्योंकि ये लोग खुद भी बहुत ही रिस्पंसिबल डिसिप्लीन और ट्रेस्ट वाले होते हैं लेकिन वहीं अंक तीन वालों में कुछ कमजूरियां भी होती हैं ये लोग स्वाभिमानी और तानासा अडियल भी होते हैं ये खुद कानून बनाने लगते हैं और चाहते हैं कि उनके कानून का पालन सभी लोग करने लगे इस कारण जगड़ा भी करने लगते हैं ये जगड़ालू नहीं होते हुए भी जगड़ालू हो जाते हैं और अपना दोस्मन बना बैठते हैं अंक तीन वालों के सुरिच चंद्र और मंगल यानि एक दो नौ से फ्रेंट्सिप रहती हैं वहीं बुद्ध सुक्रियानी पांच और छे से इनकी सत उता रहती हैं अंक तीन वाले लोग कोई भी सुबकाम नया काम 3, 12, 21 और 30 तारिक को और जबी, सोम, गुरू और मंगल वार को सुरू करें तो सफलता की काफियासा रहती है अंक तीन वालों को कुछ सावधानिया भी रखनी चाहिए ये लोग अपने तानसाही प्रविर्ती और अती स्वाभिमान के कारण सत्सु बना लेते हैं तो उसे खतम करें जो इनके परसनालिटी के खिलाप है और प्रोग्रेस में रुकावट भी है तो तीन नमबर वाले लोग अपनी जिजिटपन और अडियल सुभाव त्याग दें तो जल्दी जनप्रिये हो जाएंगे ये आपकी सक्सिस की की है दोस्तों इसके साथ ही अब मैं विदा लेती हूँ मिलती हूँ इससे आगे अंक चार के साथ तब तक आप मेरे विडियो को देखें लाइक करें सेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर लें नमस्कार धन्यवाद